तो इसकी बेक्स पाइड सैख्यूप कर रहा है, उख्येक कर रहा हों चेट कर दोंहें, अधा खुलार फिख्यूप गूंगट में मरीज बन कर सरकारी अस्पताल पहुंची IAS अफसर। ना सिक्योर्टी ना काफिला, महिला IAS का सिंगहम अफ्दार। गूंगट की आण में महिला आईएस ने अस्पताल में मचाया हलकम महिला आईएस ने स्वास्त विभाग की लगा दी सरयाम क्लास यूपी के फिरोजबाद स्थित एक प्राथमिक स्वास्त केंद्र में उस वक्त हलकम मच गया जब जिले की महिला SDM यानि कि एक आईएस अफसर और चक निरिक्षण करने के लिए पहुँच गई निरिक्षण के लिए SDM घूंगट में मरीज बनकर पहुँची थी उन्होंने आम मरीजों की तरहे लाइन में लगकर पहले पर्चा बनवाया और डॉक्टर को दिखाने के लिए कतार में लग गई शुरू में उन्हें कोई पहचान नहीं पाया लेकिन जब खुलासा हुआ कि घूंगट वाली महिला कोई और नहीं बलकि SDM है तो वहां मौजूद करमचारियों के पसीने चूट गए SDM को स्वास्त केंदर में कई खामिया मिली दरसल फिरोजबाद की SDM सदर कृती राज मंगलवार को यानि के 12 मार्च को दीदा मई इस तित शकीला नाईम स्वास्त केंदर पर गोपनिये तरीके से निरिक्षण करने के लिए पहुँची थी उन्होंने अपनी गारी को अस्पताल से काफी दूर छोड़ दिया था और घूंगट में मरीज बन कर अस्पताल में दाखिल हुई ऐसे में उन्हें कोई पहचान भी नहीं पाया जानकारी के मुताबिक मंगलवार को SDM सदर कृती राज ने घूंगट में मरीज बन कर दीदा मई के सामुदाइक स्वास्त केंदर में निरिक्षण किया वो सबसे पहले मरीजों के साथ पर्चा बनवाने के लिए कतार में खड़ी हुई मरीजों की भीड़ लगी थी लेकिन बनाने वाला करमचारी नहीं था काफी देर में पर्चा बना इसके बाद वो इंजेक्षन लगवाने के लिए काउंटर पर पहुँच गई यहां एंटी रेवीज का इंजेक्षन मनमाने धंक से लगाया ज़ा रहा था इसके बाद वो इस्टोर में पहुची जहां दवाएं एकस्पाइरी मिली वाडों के गदों में धूल जमी हुई मिली स्वाचाले की साफ सफाई की व्यवस्था भी वदहाल थी उन्होंने CSC के हाल की रिपोर्ट बना कर जिला अधिकारी को भेजने का निर्णे लिया है जिसे दोशियों के खिलाब कारवाई हो सके दरसल SDM सदर कृतिराज को CUG नंबर पर सूशना मिली थी कि शहर की नई आबादी वाले दीदा माई इस्तिस सामुदाइक स्वास्त केंदर पर तमाम अवेवस्थाएं है सूशना मिलते ही SDM सदर स्टाफ के साथ दीदा माई अस्पताल पहुँच गई इससे पहले उन्होंने सुरक्षागाड, गाड़ी, अर्दली और स्टाफ को अस्पताल से पहले ही छोड़ दिया गुंगट की ओट में SDM सामुदाइक स्वास्त केंदर के अंदर दाखिल हुई मरीजों की लाइन लगी हुई थी काफी देर बाद उनका नंबर आया तो उन्होंने दूसरे नाम से परचा बनवाया फरचा तो बन गया लेकिन एंटी रैबिस इंजेक्शन लगवाने का तरीका खराब था इंजेक्शन मनमाने ढंक से लगाया जो आ रहा था डॉक्टर के पास पहुँची तो उसका व्योहार भी ठीक नहीं था वो दवाकक्ष में पहुँची और देखा तो इस टॉक में एक्सपारी दवाएं रखी हुई थी इसके बाद SDM सदर ने खुद का परिचे दिया तो हलकम मज गया SDM सदर ने इसके बाद वहां रखी दवाएं और तमाम चीजों की चेकिंग भी की वहीं पूरे मामले पर अखिलेश यादों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो शेयर करते हुए लिखा है स्वैम घूंगट में जाकर उत्तप्रदेश की चिकत्सा व्यवस्था पर बड़ा परदा उठा कर सच्चाई दिखाने वाली सासी महिला अधिकारी को समल कर रहना होगा नहीं तो इस डॉक्टर दवाई के बिना चलने वाली उत्तप्रदेश की बीमारु चिकित्सा व्यवस्था के गोरक धंदे के खुलासे से शर्मसार हुई भाजपा सरकार कहीं ग्यानवर्धन के बहाने उनको अध्यन हेतु विदेश ही न भेज़ दे सुना इस खुलासे के बाद स्वास्थ मंत्री जी अस्वस्थ अवस्था में है अब एक्सपारी डेट की दवाओं से रोगी को ठीक करने की जुमाटी यानि की जुमला और गारंटी देने वाली भाजपा सरकार की भी एक्सपारी डेट निकल कर आ गई है वहीं SGM द्वारा बताया गया है कि अस्पताल की करमचारियों द्वारा लोगों को खड़े करके इंजेक्शन लगवाय जा रहे थे बेट पर काफी धूल जमा थी, साफ सफाई नहीं थी, डिलिवरी रूम और सोचाले में काफी गंदगी पाई गई थी करमचारियों में सेवा भाव का अभाव दिखा, फिलाल कारवाई के लिए निरिक्षन रिपोर्ट जिला अधिकारी महदे को भेज दी गई है